नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री Mike Pompeo का बड़ा दावा, कहा बालाकोट स्ट्राइक के बाद भारत पर परमाणु हमला करने वाला था पाकिस्तान। JNU के बाद BBC documentary विवाद Jamia यूनिवर्सिटी तक पहुंचा। Jamia में BBC documentary की स्क्रीनिंग पर जमकर बवाल, कैंपस में भारी तनाव। बीबीसी की documentary को A.K एंटनी के बेटे Anil एंटनी ने बताया सही तो जमकर मिली धमकियां। Anil एंटनी ने दिया कांग्रेस से इस्तीफा। बिहार में मदरसों को लेकर कोर्ट का बड़ा फैसला, दो हज़ार चार सौ उनसठ मदरसों की होगी जांच, छह सौ नौ की अनुदान राशि रोकने का भी निर्देश। पाकिस्तान में सियासी बवाल, पाकिस्तान के पूर्व मंत्री Fawad Chaudhry गिरफ्तार, Imran Khan के अरेस्ट की भी अटकलें तेज। आज की सबसे पहली खबर में बात एक ऐसे दावे की जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। ये दावा अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री Mike Pompeo ने किया है। Mike Pompeo ने अपनी किताब never give an inch fighting for the America I love में दावा किया गया कि दो हज़ार उन्नीस फरवरी में भारत के बालाकोट में स्ट्राइक करने के बाद पाकिस्तान हिंदुस्तान पर परमाणु हमले की तैयारी कर रहा था और ये जानकारी उन्हें भारत की तत्कालीन विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने दी है। किताब के माध्यम से ये कितना बड़ा दावा है?
देखिए, राहुल गांधी कह रहे थे दो दिन पहले कि सच की अपनी एक आदत होती है, वो कभी न कभी सामने आ ही जाती है। बालाकोट एयर स्ट्राइक हिंदुस्तान की सेना ने किया या नहीं किया, इसका सबूत मांग रही थी कांग्रेस पार्टी, तो सबूत आज मिल गया। अमेरिका के फॉरेन सेक्रेटरी ने कह दिया कि बालाकोट में जो स्ट्राइक हुआ था उससे पाकिस्तान इतना बौखला गया था कि जिससे उसने न्यूक्लियर ऑप्शंस के बारे में सोचना शुरू कर दिया था। अब पाकिस्तान अगर कोई न्यूक्लियर स्ट्राइक के बारे में सोच रहा है तो इसका मतलब तो जरूर है कि एयर स्ट्राइक हुआ, नुकसान हुआ और इसके लिए वो छटपटा रहा था। कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है और ये कहानी ये है कि उस वक्त पॉम्पियो साहब हेनोई में थे, वो नॉर्थ कोरिया के साथ कुछ बातचीत के सिलसिले में वहां पे मौजूद थे। जब रात में उनको फोन आता है, ये बताया जाता है कि ये इस तरह का सिचुएशन है। और जब ये सिचुएशन के बारे में उनको मालूम चला तो वो अपनी किताब में आगे लिखते हैं कि उन्होंने कहा कि मुझे कुछ वक्त का समय दीजिए, मैं बात करता हूं। और उसके बाद उन्होंने लिखा कि वहां जो रियल पावर जिसके पास है, प्रधानमंत्री Imran Khan से उसने बात नहीं की, उन्होंने बात की बाजवा से, और बाजवा को बताया कि इस तरह की बातें आ रही है। उसने कहा नहीं नहीं, ऐसा तो हमने कभी सोचा ही नहीं। अब इसके बाद अभिनंदन का भी केस होता है। ये ध्यान रखिए, ये सारी चीजें एक साथ हुई थी और अमेरिका की तरफ से बाकायदा ये वार्निंग दी गई थी कि आप इस तरह का कोई भी कदम नहीं उठाएंगे। और पाकिस्तान के संसद के अंदर जो पाकिस्तान के सुरक्षा कमेटी के एक सांसद ने, एक बड़े लीडर ने ये जो दावा किया था कि जब अभिनंदन को पाकिस्तानियों ने पकड़ लिया था तो कैसे मीटिंग में बाजवा थर-थर कांप रहे थे और उनको मजबूरन अभिनंदन को वापस करना पड़ा। इस पूरी कहानी का लब्ब-लुभाव ये है कि जब उनको ये बताया गया कि पाकिस्तान इस तरीके से न्यूक्लियर ऑप्शंस के बारे में सोच रहा है, तो भारत की तरफ से अमेरिका को साफ-साफ कह दिया गया था कि हम भी इस युद्ध को एक्सेलरेट करने में, उसको और आगे ले जाने, मतलब अगर वो एक मारेगा हम दस मारेंगे, ये मैसेज कन्वे कर दिया गया था। पहली बार हिंदुस्तान की सरकार दुनिया के जो पावर ब्रोकर्स हैं उनके सामने एक चुनौती देकर सामने खड़ी हुई थी। मोदी सरकार पीछे नहीं हटेगी, ये संदेश अमेरिका को देना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है।
जी, अब बात करते हैं पीएम मोदी पर बने बीबीसी की documentary की, जिसको लेकर जमकर बवाल मचा हुआ है। JNU में BBC documentary की स्क्रीनिंग को लेकर हुए विवाद के बाद अब Jamia मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी में documentary की स्क्रीनिंग को लेकर बवाल मचा हुआ है। documentary की स्क्रीनिंग को लेकर छात्रों ने जबरदस्त हंगामा किया। पुलिस प्रशासन सख्त है, प्रशासन भी सख्त है, पर इसके बावजूद भी छात्र अड़े हैं, जिसकी वजह से कैंपस में भारी तनाव की स्थिति बनी हुई है। सरकार की तरफ से documentary पर बैन है, पर स्क्रीनिंग की मांग इतनी ज्यादा क्यों की जा रही है?
देखिए, ये दो धंधेबाज लोग हैं, ये कोई स्टूडेंट थोड़ी है। मैं बार-बार कहता हूं कि ये वामपंथी जो JNU, Jamia, एसएफआई, एआईएसएफ, ये आइसा, इसके जो कार्यकर्ता है उनको आप स्टूडेंट कहना बंद कीजिए। ये सब लोग देश के दुश्मन लोग हैं, नक्सलाइट्स हैं ये लोग। ये पैसे लेकर देश में उत्पात मचाने का काम करते हैं।
बीबीसी का documentary ना हुआ, इनके हाथ ऐसा लग रहा है कि कोई एक ऐसी चीज आ गई है जिससे इनका फिर से वो धंधा चालू हो जाएगा। ये आंदोलनजीवी है। हिंदुस्तान में गुजरात के नाम पे कई सारे लोगों का धंधा चलता रहा है। अब बैन कर दिया गया, ये लोग देखना चाहते हैं। यूनिवर्सिटी ने मना किया, इन लोगों ने उत्पात मचाना शुरू कर दिया। फिर Jamia के बाहर उसी तरीके से वही सीन जिसकी वजह से दिल्ली में दंगा हुआ था, वो फिर आज नजर आने लग गया। खैर, कुछ लोगों को पकड़ धकड़ करके अंदर डाल दिया गया, मामला शांत हो गया। लेकिन ये बताता है कि किस तरीके से हिंदुस्तान में जिहादियों के समर्थक, नक्सलाइट्स के समर्थक, ये पाकिस्तानी दलाल हिंदुस्तान को हर वक्त डिस्टर्ब करना चाहते हैं। पुलिस की कार्रवाई सख्त और कड़ी होनी चाहिए। इन लोगों की वजह से दिल्ली में दंगे हुए थे। ये दंगाई, ये वामपंथी, ये फिर से अपना फन उठा रहे हैं। इससे पहले वो डसें हिंदुस्तान को, इनके फन को बाकायदा नियंत्रित करने की आवश्यकता है।
जी, तो पीएम मोदी पर बीबीसी की प्रोपेगेंडा documentary को लेकर जमकर बवाल मचा हुआ है, राजनीति भी जमकर हो रही है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता A.K एंटनी के बेटे Anil एंटनी ने इस documentary का विरोध करते हुए बीजेपी का साथ दिया था, पर सच का साथ देना उन्हें काफी ज्यादा महंगा पड़ गया। धमकी भरे कॉल और नफरत वाले संदेश उन्हें काफी ज्यादा मिलने लगे, जिससे वो काफी ज्यादा परेशान और आहत हुए। फिर ठीक एक दिन के बाद उन्होंने कांग्रेस पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा देने की घोषणा की है। उन्होंने अपने इस्तीफे की चिट्ठी ट्वीट भी की है। अगर समर्थन करेंगे तो क्या धमकियां मिलेंगी?
देखिए, मैं तो आश्चर्यचकित हूं इस बात को लेके कि राहुल गांधी का दिमाग कब सही रास्ते पे आएगा। A.K एंटनी कोई छोटे मोटे लीडर नहीं है। यूपीए के दौरान वो रक्षा मंत्री थे और बताया ये जाता है कि सोनिया गांधी के बहुत ही करीबी लीडर, उनका बेटा कांग्रेस पार्टी के अंदर जो अभी चल रहा है, जिस वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया, वो वजह अपने आप में बताता है कि राहुल गांधी वो कहते कुछ और हैं और करते कुछ और हैं। एक पंजाब में इनके लीडर थे जिन्होंने पार्टी छोड़ दी, उन्होंने सही समझाया, सही बताया कि ये कोई नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान नहीं खोल रहे। कांग्रेस पार्टी को राहुल गांधी ने नफरत की दुकान और चमचों का जमावड़ा बना लिया है।
अब A.K एंटनी के बेटे ने सिर्फ इतनी बात कही कि मामला खत्म हो चुका, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया और इसके बाद कोई विदेशी एजेंसी हिंदुस्तान के पूरे सिस्टम के ऊपर सवाल खड़ा करे, ये तो हिंदुस्तान की सॉवरेंटी के ऊपर ही चैलेंज है और इसलिए इसका समर्थन नहीं किया जा सकता। उन्होंने ये नहीं कहा गुजरात में क्या हुआ नहीं हुआ, वो टेक्निकल पॉइंट पे थे कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया फिर इसके ऊपर बवाल करना को कोई मान्य मतलब नहीं है। बीबीसी को कौन सा अधिकार, अगर उनके पास कोई नई जानकारी आ गई है तो वो बताए। वही पुरानी चीजें, वही पुरानी अफवाह, वही तमाशा आप ये कर रहे हो। उन्होंने ये बात कह दी। तो उन्होंने बताया कि जैसे ही उन्होंने किया, कई सारे लीडर्स का फोन आने लग गए कि रिट्रैक्ट करो, माफी मांग लो, वापस ले लो बयान को। अब इनको लगा कि ये तो कहते कि भाई यहां तो बोलने की सबको आजादी है, एक पार्टी के अंदर इस तरह से गैग ऑर्डर चलेगा सिर्फ इसलिए कि राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया कि भाई यही सच्चाई है जो बीबीसी दिखा रहा है। तो क्या मतलब है इसका? राहुल गांधी का क्या इंटरेस्ट है इस documentary में? कांग्रेस पार्टी का क्या इंटरेस्ट है इस documentary में? क्या कांग्रेस पार्टी ने इसको स्पॉन्सर किया? क्या कांग्रेस पार्टी किसी साजिश के तहत बीबीसी के जरिए इस तरह की documentary उसने बनाई? तो कई सारे सवाल उन्होंने उठाए तो उनको धमकियां मिलने लग गई, उनको अपशब्द कहे जाने लग गए, उनके फेसबुक के, के रिस्पांस में जो कमेंट्स आए कांग्रेस, और उन्होंने ये भी कहा कि मुझे मालूम है, मैं अभी तो किसी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन मुझे मालूम है ये सब चीज़ कहाँ से हो रहा है, मैं तो सबको जानता हूँ ये तंत्र क्या है कांग्रेस पार्टी का, जो गाली गलौज करने में बहुत ही ज़्यादा माहिर हो चुका है, और इसलिए उन्होंने इस्तीफा दे दी। एक इस्तीफा नहीं है ये। Anil एंटोनी कांग्रेस में किलस रहे, घुट रहे, हजारों कांग्रेसी नेताओं की आवाज बनकर वो सामने आए हैं।
जी, अगली खबर में बात बिहार में भी मदरसों पर गिरी गाज की। Patna High Court ने आज मदरसों को लेकर बड़ा फैसला सुनाया है। हाईकोर्ट ने कहा है कि बिहार के सभी जिलों में मौजूद दो हज़ार चार सौ उनसठ मदरसों की जांच की जाएगी। इसके साथ ही कोर्ट ने जांच पूरी होने तक 609 मदरसों के अनुदान को रोक दिया है। हाईकोर्ट ने राज्य के डीजीपी को फर्जी मदरसों की जांच करने के आदेश जारी किए हैं। दरअसल Patna High Court के अधिवक्ता राशिद इजहार ने एक याचिका दाखिल की थी। याचिका में राशिद ने आरोप लगाया था कि कई ऐसे मदरसे संचालित हो रहे हैं जिनके पास फर्जी दस्तावेज है, तो कोर्ट ने ऐसे सभी मदरसों के खिलाफ मामला दर्ज करने का आदेश जारी कर बड़ा एक्शन लिया है। यूपी, असम के बाद क्या अब बिहार के मदरसों पर भी चलेगा बुलडोजर?
भाई ये तो अच्छा हुआ कि हाईकोर्ट ने ये आदेश दिया है, कोई बीजेपी वाले अगर ने कह दिया होता तो अभी एक और नया शाहीन बाग बन गया होता, छाती पीटने लगते सब लोग। ये सेकुलर गैंग और ये बीबीसी कैमरा उठा करके पहुंच गया होता कि मुसलमानों के साथ बड़ा अत्याचार हो रहा है। याचिकाकर्ता कौन? ये कहानी शुरू होती है एक कंप्लेन से। कंप्लेन किया किसने? वो भी मुसलमान। वकील कौन? मुसलमान। और सुनवाई कहाँ हुई? हाई कोर्ट में। 600 से ज़्यादा मदरसा इलीगल फर्जी तरीके से चल रहा था और सरकार पैसा दे रही थी। वाह nitish kumar साहब, वैसे तो बिहार देश का सबसे गरीब राज्य आपने बना ही दिया। लालू और नीतीश ने बिहार का जो बेड़ा गर्क किया है उसका खामियाजा तो जनता भुगत ही रही है, लेकिन वोट बैंक पॉलिटिक्स का ये कौन सा अंदाज है कि आप फर्जी मदरसों को फंडिंग में कर रहे थे उसके साथ? तो इस सवाल का जवाब तो अब nitish kumar को देना होगा। अगर बीजेपी ने ये काम किया होता, ये छाती पीटने वाला गैंग जो है वो अभी विधवा विलाप करना शुरू कर चुका होता, लेकिन हाईकोर्ट से आदेश आया है और इस तरह से हर राज्य में फर्जी मदरसे जो चल रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए।
जी, आज की आखिरी खबर में बात करेंगे पाकिस्तान में मचे सियासी बवाल की। पाकिस्तान के पूर्व मंत्री और पीटीआई नेता Fawad Chaudhry गिरफ्तार हो गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस ने Fawad Chaudhry की गिरफ्तारी की पुष्टि भी की है। जानकारी के मुताबिक चुनाव आयोग के सचिव उमर हमीद की शिकायत पर कल रात इस्लामाबाद के कोहसर पुलिस थाने में चौधरी के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। Fawad Chaudhry की गिरफ्तारी के बाद Imran Khan के आवास के बाहर बड़ी संख्या में समर्थक इकट्ठा हो गए हैं, क्योंकि Fawad Chaudhry की गिरफ्तारी के बाद Imran Khan की भी गिरफ्तारी की अटकलें तेज हो गई है। क्या अगला नंबर अब Imran Khan का है?
देखिए, Fawad Chaudhry वही हैं Imran Khan के इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर, जो मंत्री होते हुए हिंदुस्तान के ऊपर हर दिन कुछ न कुछ वो ट्वीट किया करते थे और बहुत वाहवाही लूटा करते थे पाकिस्तान के अंदर। अब ये चले गए जेल के भीतर। क्यों चले गए? बहुत सारे केसेस लग गए हैं। एक जो सबसे अहम केस जो Imran Khan और उसकी पार्टी और उनके लोगों के ऊपर ये लग रहा है कि आपने विदेशी फंड लेकर के चुनाव में पैसे का इस्तेमाल किया। और भी कई सारे केसेस दनादन ये जो नई सरकार है वो लगा रही है। अब बताया ये जा रहा है कि गिरफ्तारी तो होगी, इसलिए Imran Khan ने बाकायदा अपने समर्थकों को घर के चारों तरफ बुला लिया है कि वहाँ फिर बवाल होगा। लेकिन एक बात जो पाकिस्तान के सारे एक्सपर्ट्स बता रहे हैं कि Imran Khan सत्ता से बाहर गए होते, बवाल ना किया होता, फॉल्स फ्लैग नहीं उठाया होता मसले को कि भाई विदेशी ताकतें आर्मी के साथ मिलके बाजवा और शरीफ साहब ये लोग मिलके हमारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। हम आर्मी से पंगा लेकर पाकिस्तान में कोई जिंदा नहीं रह सकता, ये हकीकत है। वहाँ कहने को डेमोक्रेसी है, वहाँ चलती आर्मी वालों की है और इसीलिए अब ये चांसेस ज़्यादा लग रहा है कि Fawad Chaudhry के बाद अगला नंबर Imran Khan का हो सकता है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।